भारतीय टीम ने गुरुवार को टी ट्वेंटी विश्व कप के सेमीफाइनल में इंग्लैंड को 68 रनों से हराकर अपनी जगह अंतिम पड़ाव में पहुँचा ली है। जी हां, आपको बता दें कि कल फाइनल मैच होना है और इसको लेके लोगों में उत्साह है, लेकिन आखिर क्या कहती है भारतीय टीम की कुंडली? क्या कल मैच जीतेंगे या नहीं? क्या वर्ल्ड कप की ही तरह यह होगा कि अंतिम पड़ाव पर आकर जो ट्रॉफी है वो हाथ से चली जाएगी या इस बार भारतीय टीम के हाथों में ट्रॉफी आ जाएगी? यही जानने के लिए इस समय हम लोग मौजूद हैं आचार्य राजेश कुमार जी के पास, जो बताएँगे कि आखिर क्या कहती है भारतीय टीम की कुंडली। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद अंजलि जी। और आपने मुझे इस योग्य समझा पूछने के लिए कि भाई मैच में क्या होगा, तो आपने ये देखा कि जो हमारी भारतीय टीम है इधर बहुत अच्छा प्रदर्शन किया उसने, और लास्ट में अब जो है जो अमेरिका में होने वाला मैच है, अमेरिका में हो रहा है ना, तो अमेरिका में जो मैच हो रहा है अगर उसको हम मद्देनज़र रखें तो वहाँ पर कल रात में आठ बजे साउथ अफ्रीका के साथ हो रहा है। और यहाँ पर जो मैं आपसे ये कह सकता हूँ कि अगर हम अब साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया का पिछला इतिहास भी देखें तो 26 मैच को अगर हम उठाते हैं तो 26 मैच से 14 मैच जो है इंडिया ने जीता है, पिछला इतिहास यही कहता है। और आज की तारीख में रोहित शर्मा को अगर हम लेके चलते हैं अपने इस टीम में जो इतनी मेहनत से आज फाइनल में पहुंचाया है उन्होंने, तो ये निश्चित रूप से सबकी भावना होती है, सब चाहते हैं कि भाई हम जीतें हम जीतें। लेकिन चूँकि हमसे आप बात कर रहे हैं तो मैं आपसे ये, मैं जब भी बात करूँगा तो कोई बेस पे करूँगा, यानी कोई बेस होना चाहिए। तो बेस में हमने जो कुंडली बनाई है कल रात आठ बजे की, और कुंडली आज अंजलि जी आपने जब हमसे सवाल किया तो मैंने एक प्रश्न कुंडली बनाई और दोनों कुंडली को ध्यान से देखा तो एक बात मैं मुझे समझ में आई कि आज आपकी प्रश्न कुंडली को अगर हम ध्यान से देखें तो कन्या लग्न की कुंडली बनी है आज, यानी 28 जून 2024 को। तो ऐसे कंडीशन में जब हमारी ये कुंडली बनेगी तो ये कन्या लग्न की बनेगी, और आपके प्रश्न के जहाँ पे आपने प्रश्न किया है वहाँ पर चंद्रमा और राहु का एक कॉम्बिनेशन हो रहा है। तो ऐसे स्थिति में ये कहा जा सकता है कि भाई देखिए, अगर हम ये बात करें कि ये मैच आसानी से, तो इतना आसान नहीं होगा, बिल्कुल समझ लीजिए कि स्थिति कांटे की होगी। और इस कांटे की स्थिति में अगर मैं भारत को लेके चलूं कि 70 परसेंट अगर हम मान के चलते हैं तो 30 परसेंट जो है साउथ अफ्रीका के, क्यों क्यों उसका कारण मेन है कि चंद्रमा राहु का कॉम्बिनेशन ग्रहण दोष अगर इस प्रश्न पे बन रहा है तो बहुत साफ और स्पष्ट बात करता है कि लास्ट में मैच फंस सकता है, ये बात आती। और फंसने के साथ साथ जहाँ तक फाइनल रिजल्ट की बात करोगे तो उसके लिए मुझे चलना पड़ेगा कल के आठ बजे की कुंडली पे। तो 29 जून 2024 को रात में 8 बजे जो मैच भारतीय समय अनुसार शुरू होने वाला है, और हालांकि वहाँ दस साढ़े दस बजेगा मुझे लग रहा। तो ऐसे स्थिति में मैं ये कह सकता हूँ कि जब हम आठ बजे की कुंडली बनाएंगे तो भारतीय समयानुसार ये धनु लग्न की कुंडली बनेगी, और धनु लग्न की कुंडली के हिसाब से अगर हम देखें और मीन राशि बन रही है तो ऐसे हालात में हम ये कहेंगे कि पहली बात तो जो रोहित हैं, इस टीम के लीडर हैं, कैप्टन हैं, अगर उनको भी देखें तो वो तुला राशि से गवर्न करेंगे, और तुला राशि से देखा जाए तो ऐसे कंडीशन में इनसे छठे भाव में राहु और चंद्रमा का गोचर हो रहा है। इनसे छठे भाव का कहने का मतलब है कि रोहित से छठे भाव में चंद्रमा और राहु का गोचर होगा, तो छठे भाव में राहु चंद्रमा का गोचर बढ़िया होता है, पहली बात। दूसरी बात, प्रश्न जो बना है उस प्रश्न पर अगर हम ध्यान दें तो नवमेश और खष्टेश, यानी नवमेश है सूर्य और खष्टेश है शुक्र, दोनों का कॉम्बिनेशन अगर यहाँ बन रहा है तो क्या कहता है, खष्टेश मतलब संघर्ष भाव, नवमेश मतलब भाग्य भाव। इन दोनों के कॉम्बिनेशन के हिसाब से ये कहा जा सकता है कि जो मैंने पहली कुंडली से कहा था कि 70%, यहाँ पे 99% चांसेस बन रहे हैं कि भारत जीतेगा लेकिन मैच फंसेगा, ये याद रखिएगा। और दूसरी बात, सूर्य शुक्र ये भी कहता है कि टॉस जीतने वाली बात में भारत टॉस जीत सकता है और भारत बैटिंग कर सकता है पहले बार में।
जी, तो सर यानी काफ़ी कुछ क्लियर है, आसान नहीं होगा मैच और काफ़ी संघर्ष भरा होगा, लेकिन अंतिम टाइम पे कुछ भी हो सकता है यानी।
हाँ, मतलब अंतिम टाइम पे जैसे कभी-कभी आपने देखा है मैच फंस जाता है, पता चला कि 16 बॉल बची है और 21 रन बनाना है, तीस रन बनाना है, तो इस तरीके का कुछ मसला बीच में फंसेगा और स्थिति ऐसी बनेगी कि बड़ा रोमांचक तो होगा, लेकिन सीधी बात है कि जो देश जीतने के कगार, कगार पे होगा वही परेशान होगा। मान लीजिए हमारा भारत, हमने कहा ना कि इंडिया के जीतने के चांसेस बन रहे हैं, अगर हम कल की एक कुंडली बनाएं तो इंडिया के चांसेस बनेंगे, लेकिन लास्ट मोमेंट तक आपको यही लगेगा कि गड़बड़ है, मामला जाने वाला है, जाने एकदम से हाथ में आ गया तो फिर पता चलेगा कि पूरे हिंदुस्तान में पटाखे ही पटाखे छूट रहे हैं और जय जयकार हो रही है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए। तो यकीनन हमारे साथ जो ज्योतिषाचार्य हैं राजेश कुमार जी, उन्होंने काफ़ी कुछ क्लियर कर दिया है। पूरी कुंडली देखिए, बारीकी से अध्ययन किया है, उसके बाद बताया है कि कल का मैच जो भारत बनाम साउथ अफ्रीका होने वाला है, आखिर वो कैसा रहेगा, कौन जीतेगा, कौन हारेगा और आखिरी टाइम पे क्या कुछ रोचक चीज़ होने वाली है वो भी उन्होंने बता दिया है। तो फिलहाल कल भारतवासी इंतज़ार कर रहे हैं मैच का, देखने वाला होगा कि आखिर कौन जीतता है, लेकिन सर की बातों से यह मैच अब और भी ज़्यादा रोचक हो गया है। तो ऐसी और जानकारी के लिए जुड़े मेरे साथ, मैं लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत।